हेलो फ्रेंड्स, angle grinder का जो switch होता है जिसे आप ऊपर नीचे करते हो वो एक्चुअली में उसका switch नहीं रहता है, वो सिर्फ उसका ऊपर में प्लास्टिक का डेमो बनाया हुआ रहता है, लेकिन एक्चुअल जो उसका switch रहता है वो नीचे में लगा हुआ रहता है। तो वो जो switch यदि आपका ख़राब हो गया हो या फिर उसका सर्किट डायग्राम कैसा है, वो कैसे वर्क करता है, वो आज मैं आपको दिखाऊंगा। क्योंकि नॉर्मल जो switch होता है उसमें ओनली टू वायर होता है, सॉरी टू पिन होता है, लेकिन इस ये जो switch है इसमें चार पिन है। तो वो चार पिन क्यों है और उसका सर्किट कैसे कनेक्शन करना है आपको, वो मैं आपको आज सारा चीज़ बताऊंगा। और यदि आपका angle grinder का switch ख़राब हो जा, हो जाता है, आप उसे कैसे रिप्लेस कर सकते हो, वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको टोटल चार पिन देख रहे हो, लेकिन एक्चुअली में ये दो पिन है। एक सिंगल पिन को दो दो पिन के तरह निकाल दिया है क्योंकि इसमें हमें ज़्यादा वायर को लगाना है, इसलिए इसमें एक सिंगल पिन को दो दो पिन की तरह बना के निकाला हुआ है। तो पहले हम इस switch को जो है इस angle grinder में से पहले हम निकाल लेते हैं और निकालने के बाद मैं आपको इसका सारा पिन दिखाऊंगा और उसके बारे में आपको इसे चेक करके भी दिखाऊंगा एक्चुअली में ये वर्क कैसे करता है और इसका जो पिन है वो किस तरीक़ा से कनेक्शन किया हुआ रहता है। तो इस switch को निकालने से पहले इसके ऊपर वाले पिन में जो दो दो या तीन वायर लगा हुआ रहता है उसे आपको खींच के निकाल देना है और फिर इसके पीछे दो वायर लगा हुआ रहता है जो कि नट से टाइट टाइट किया हुआ रहता है, उसे आपको निकाल देना है। जब सारा वायर आप जब आप निकाल दोगे तो आप आसानी से इस इस switch को आप निकाल सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे दो स्क्रू लगा हुआ है, ये स्क्रू और इस स्क्रू को हम ओपन कर देंगे और उसके बाद ये आसानी से इसमें से निकल जाएगा। आपको थोड़ा सा देखना है किस तरीक़ा से ये switch इसमें फंसा हुआ है, तो उसे देखने के बाद आप उसे आसानी से उसमें से निकाल सकते हो। इस angle grinder के अंदर से जो इसका switch था वो निकल चुका है, जैसा कि आप देख सकते हो। और इसमें अब हम इसके switch को देखेंगे और इसके बारे में जानेंगे। तो जब हम इस switch को प्रेस करके रखते हैं, जब ये प्रेस रहता है तभी ये ऑन रहता है, जब आप इसे छोड़ दोगे तो ये बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको इस साइड में टोटल चार पिन दिख रहा होगा, लेकिन एक्चुअली में यहाँ पे चार पिन नहीं, ओनली दो ही पिन है। एक सिंगल पिन को दो पत्ती के रूप में निकाल दिया है क्योंकि इसमें ज़्यादा तार को लगाना था, इसीलिए एक सिंगल पिन को दो दो पिन की तरह इस तरह से पत्ती बना के निकाल दिया है। और उसके जस्ट अपोजिट भी दो पिन है। तो चलिए मैं आपको इस switch को चेक करके दिखाता हूँ एक्चुअली में ये switch connection कैसे किया हो रहा था और कैसे वर्क करता है। अब मैं आपको इस switch को अच्छे से डिस्क्राइब कर देता हूँ। सबसे पहले आप देखो ये जो switch है इसके इस साइड दो पिन है और इसके जस्ट अपोजिट भी दो पिन है। तो इसके अपोजिट दो पिन है, उस एक सिंगल पिन में आपको दो दो पिन की तरह दिख रहा है क्योंकि उसमें ज़्यादा वायर का कनेक्शन करना है, इसलिए उस तरीका से बनाया गया है। और ये जो है इस तरीका से कनेक्शन रहता है, ये सामने इस तरीका से आपस में कनेक्ट कनेक्ट रहता है जब हम switch को प्रेस करते हैं, ऑन करते हैं। इस switch को चेक करने के लिए हम क्या किए हैं, टू ट्वेंटी वोल्ट का जो घर का सप्लाई आता है उसमें हम उसका सप्लाई ले लिए हैं और ये जो लाइट है उसका उसका वायर ले लिए हैं। एक वायर को जोड़ दिए हैं टू ट्वेंटी वोल्ट सप्लाई से और मेरे पास अब दो वायर बच गया, एक टू ट्वेंटी वोल्ट का और एक ये लाइट का। इस दोनों वायर को हम इस switch में लगा देंगे, इस इस तरीक़ा से हम लगा देंगे अपोजिट साइड में, ऐसे करके आपको लगा देना है। और switch को अभी हम प्रेस करके रखे हैं, देख सकते हो अभी नहीं जल रहा है, मतलब कि इस साइड का जो switch है वो ख़राब है, उस साइड भी लगाएंगे तो नहीं जलेगा। अब हम क्या करेंगे, इसके वायर को चेंज करेंगे। ये जो वायर है इसमें से निकाल के हम इसमें लगाते हैं, यहाँ पे लगा दिए और अब अब हम इसको प्रेस करेंगे और प्रेस करके जब हम इस वायर को लगाएंगे तो ये मेरा बल्ब जलना चाहिए। देख सकते हो अभी मेरा ये लाइट जल रहा है, इसका मतलब इस साइड का जो switch है वो सही है। एक्चुअली में ये जो switch है ये थोड़ा स्पेशल टाइप का है, इसमें दोनों वायर लगता है, यानी कि लाइव और न्यूट्रल वायर दोनों दोनों लगता है। और किसी एक साइड का यदि ख़राब हो जाए तो वो switch कर switch काम करना बंद हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो मेरा एक एक साइड का जो switch ख़राब हो चुका है वो वर्क नहीं कर रहा है, हम इसे शॉर्ट कर देंगे, उसके बाद हम इसे लगा देंगे। क्योंकि अभी मेरे पास ये switch अवेलेबल नहीं है, हम इसे हम इसे ऑनलाइन मंगाएंगे, फिर हम इस जब इसे लगाएंगे तब मैं आपको अगला वीडियो बना दूंगा। लेकिन अभी हम क्या करेंगे, इसे हम शॉर्ट कर देंगे ताकि मेरा angle grinder अच्छे से वर्क करे और काम करे। तो इसे शॉर्ट करने के लिए आपको नॉर्मली क्या करना है, जिस साइड का जो switch ख़राब है उस साइड में एक एक तार ले लेना है, दोनों को आपस में जोड़ देना है। लेकिन उससे पहले हम इसे थोड़ा खोल के ओपन करके देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम क्या हुआ एक्चुअली में। जब हम इसे ओपन किए सबसे पहले इसमें तो धूल भरा हुआ था, उसे हम साफ़ कर दिए। और जिस साइड का पिन जो है वो टूटा हुआ है वो जल चुका है, जल चुका है, इसीलिए ये इसे इसमें टच नहीं हो पा रहा है ठीक। जब हम इस, इस switch को प्रेस करते हैं तो ये इसमें प्रेस नहीं हो पा रहा है, सॉरी इसमें टच नहीं हो पा रहा है, जिसके कारण ये ऑन नहीं होता है एक साइड का। तो इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे और उस साइड का जो switch है उसे हम शॉर्ट कर देंगे। जब तक मेरे पास switch नहीं है तब तक हम उसे शॉर्ट कर देंगे। देख सकते हो ये अभी जो निकला है ये जल चुका है, आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा का पूरा जल चुका है, ये वर्क नहीं कर रहा है। तो हम इसे लगा देंगे और हम एक साइड का switch को शॉर्ट कर देंगे। मैं आपको इसके अंदर लाइट जला के दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ का जो प्लास्टिक है वो ओवर हीट होने के कारण जल गया है। जब हम इसे प्रेस करते हैं तो वो वो जो प्लास्टिक है उसे प्रेस नहीं कर पाता है, जिसके कारण वो टच नहीं होता है। तो ये ये switch जो है इस साइड का वो डैमेज हो चुका है, इसे हमें रिमूव भी करना होगा। तो चलिए हम इसे लगा देते हैं और जब तक हम इसे यूज कर रहे हैं, जब तक हम मेरा switch नहीं आएगा तब तक हम इसे शॉर्ट करके इसे यूज कर शॉर्ट करने के लिए हमें नॉर्मली कुछ नहीं करना है। जिस साइड का जो switch है वर्क नहीं कर रहा है उस दोनों को दो, दोनों पिन को आपस में किसी वायर से सोल्डिंग करके और जिस तरीका से लगा हुआ था उसी तरीका से हम लगा देंगे।